नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं Clicktoday के आज के इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम बात करने वाले टीटीसी part 3 एग्जामिनेशन 2021 से 24 सेशन को लेकर के। तो जैसा कि आप सभी को पता है, अभी फ़िलहाल पार्ट 2 का एग्जामिनेशन 2022 से 25 सेशन वालों का चल रहा है, लेकिन जो पार्ट 3 का एग्जामिनेशन है वो कब से स्टार्ट होगा, कब फॉर्म भरा जाएगा, इसको लेकर के किसी भी प्रकार की कोई रिपोर्ट नहीं है। लेकिन मैं आपको इस वीडियो में जो कुछ चीज़ें बता देना चाहता हूँ, देखिए जो भी स्टूडेंट 2021 से 24 सेशन के रहे होंगे, जिनका भी पार्ट 2 में प्रमोशन लग गया होगा, वो सभी स्टूडेंट अभी अपना पार्ट 2 का एग्जामिनेशन दे रहे होंगे। तो जो स्टूडेंट प्रमोटेड हो गए हैं उन सभी का फॉर्म जो है पार्ट 3 का भरवाया जाएगा। उसमें जो आपको एक अंडरटेकिंग फॉर्म भी भरना होगा, जिसमें कि आपको ये डिक्लेयर करना होगा कि अगर आपका पार्ट 2 का रिज़ल्ट जो है क्लियर नहीं हो पाता है तो आपका पार्ट 3 का रिज़ल्ट वो ऑटोमेटिकली कैंसिल कर दिया जाएगा। तो अभी ये पार्ट 2 का एग्जामिनेशन 30 मई तक चलेगा। 30 मई के बाद ही कोई एग्जामिनेशन लिया जा सकेगा। और परीक्षा फॉर्म जो है पार्ट 3 का हो सकता है मे बी मई 15 के बाद भरा जा सकता है। इससे पहले अगर हम बात करें तो पीजी की जो है अभी परीक्षा फॉर्म भरी जा रही है फर्स्ट सेमेस्टर 2023 से 25 सेशन का, जिसमें कि जो स्टूडेंट्स फॉर्म भरने के लिए अपने अपने डिपार्टमेंट और कॉलेजेस में जा रहे हैं और विलंब शुल्क के साथ जो है 15 मई तक को फॉर्म भरा जाएगा। तो इसके बाद ही जो है पार्ट 3 का परीक्षा फॉर्म भरने का तिथि जारी किया जा सकता है या फिर कोई रिपोर्ट जो है इसके ऊपर दिया जाएगा। इसके बाद जो है एग्ज़ामिनेशन कब से स्टार्ट हो सकता है, तो जून मान के चलिए कि पूरा गर्मी का छुट्टी वगैरह रहेगा तो जून के एंड तक कुछ रिपोर्ट आएगा, तो जुलाई तक एग्जामिनेशन जो है शुरू हो जाएगा। यानी कि 2021 से 24 सेशन का जुलाई में एग्जामिनेशन कंप्लीट होकर के अगस्त तक में कहीं रिज़ल्ट आने का संभावना है, अगस्त से लेट भी हो सकता है। तो अभी पार्ट 3 के एग्जामिनेशन में और भी देरी हो सकती है, यानी कि सेशन कितना भी करने के बावजूद जो है 2 महीना 3 महीना लेट हो ही जाता है bihar university muzaffarpur का। तो ऐसा कुछ देखने को सीन आप लोगों को मिलेगा। आप लोग अपने सब्जेक्ट का गेस्ट पेपर परचेस कर सकते हैं हमारे वेबसाइट के थ्रू। वहाँ से परचेस करने के बाद जो आपको पीडीएफ फॉर्मेट में आपके मेल पे जो है लिंक भेज दिया जाएगा, उस लिंक से आप डाउनलोड करिएगा अपने पीडीएफ फॉर्मेट में गेस्ट पेपर को और उससे जो है पढ़ाई करिएगा। जैसे ही कोई भी रिपोर्ट आएगा, हाँ, Clicktoday यूट्यूब चैनल पे आपको जो है बता दिया जाएगा। इसलिए आप लोग निश्चिंत रहिए। अभी फ़िलहाल पार्ट 2 का एग्जामिनेशन 2022 से 25 सेशन का हो जाने दीजिए, उसके बाद ही कोई रिपोर्ट आप लोगों के लिए जो निकल करके आएगी। तो पार्ट 3 का एग्जामिनेशन अगर टाइम से हो जाता, टाइम से रिज़ल्ट निकल जाता, तो आप लोग बहुत सारे कॉलेजेस के एडमिशन फॉर्म को भर सकते थे, साथ ही बीएड का भी आप लोग फॉर्म भर सकते थे। लेकिन इससे अब शायद आप लोग वंचित रह जाएंगे और आगे जो रिपोर्ट्स रहेगी, जो जो चीज़ें बताई जाएंगी यूनिवर्सिटी की तरफ से, वो हम आपको बताते रहेंगे। तो आप हमारे चैनल को अगर अभी तक के सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। और पीजी एग्जामिनेशन को लेकर के बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि पीजी का एग्जामिनेशन कब से स्टार्ट हो सकता है, तो 15 मई के बाद जो आप लोग का परीक्षा कार्यक्रम जारी किया जाएगा उसमें जो आपका डेट अंकित रहेगा, तो मई के लास्ट वीक से या फिर जो है जून में आपको जो सेकेंड वीक से एग्जामिनेशन होता हुआ दिखाई देगा। उससे पहले आपका वाइवा और जो आपका प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन वगैरह होता है वो ले लिया जाएगा और उसके बाद ही जो थ्योरेटिकल पेपर का एग्जामिनेशन स्टार्ट होगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए हम चलते हैं। और आपको जो है अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने दोस्तों के बीच तक। धन्यवाद।